नमस्कार में हूँ आपके साथ नैना और आप देख रहे हैं न्यूस 31 उत्राखंड आईपील में मुंबई इंडियन्स के खिलाडी अकाश मदवाल बीदेशाम भूड की पहुंचे इस दोरान छेतर वासियों ने अकाश मदवाल का जोरदार स्वागत किया है इस मौके पर आकाश ने कहा कि आईपील के दोरान सीनियर खिलाडियों के साथ बिताया गया उनका समय काफी अच्छा रहा साथ ही उन्हें बाकी खिलाडियों से काफी कुछ सीखने को भी मिला है बताने के उत्राखंड रणजी टीम के खिलाडी रुणकी के धंडेरा निवासी आकाश मदवाल का चैन मुंबई इंडियन्स टीम की ओर से किया गया था वही टीम में चैन होने के बाद आकाश मदवाल के कोच अफतार सिंग और आकाश के परिजनों समेथ शेतर वासीयों में खुशी का महौल रहा वही टीम में चैन होने के बाद आकाश का अपने घर धंडेरा पहुचने पर जोरदार स्वाकत किया गया जोरान सेक्डो युवाव की भीर जुटी रही साथे अन्यस्थानिये लोग भी भारी संख्या में पहुचे जोरान आकाश के मा आशा मदवाल ने कहा उन्हें गर्व है कि उनके बेटे ने उनका और शेतर वासीयों का नाम रोशन किया है और उन्हें विश्वास है कि वो भविश्य में शेतर का नाम पूरे विश्य में रोशन करेंगी वहीं आकाश के कोच अफ्तार सिंग्ग ने कहा कि आकाश आने वाले खिलाडियों के लिए प्रेणना सोथ हैं सांती उन्होंने कहा कि आकाश मदवाल की खेलने के श्मता बताती है कि वो एक दिन इंडिया के लिए जरूर खेलेंगे. वहीं आकाश मदवाल ने कहा कि आईपील के दौरान वरिष्टे खिलाडियों के साथ बिताया गया समय बहुत महत्तपून रहा. साथ ही उन्हें काफी कुछ सीखने को मिला है और उनका सपना है कि वो इंडियन टीम के लिए भी खेले उन्होंने कहा कि वो पूरी महनत करेंगे और अपने शेत्र का नाम रोशन करेंगे हुध पुछ स lux बहुत नची हुभार जग ए लग्या इसके लाख हो लेकिन अबने लिए युझा करेंगे हुझे एक जितना पीर मुझे रजए ब्लक देया डंडेरे का नाम एक सब जानना चाहिए जैसा मैं जहां से हूँ कि मैं यहां खेलता था सब के बीच में खेलता था तो सब को पता लग नचे कि यहां से एक लड़का रिख लाए यहां के लिए है कि महनत करते रो अपने पैशन को कभी मत छोड़ो